नमस्ते दोस्तों, क्लास इलेवेंथ कॉमर्स फैकल्टी के जो स्टूडेंट्स हैं, जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान के एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं, आरबीएसई इलेवेंथ कॉमर्स के स्टूडेंट्स के अलग-अलग सब्जेक्ट्स में कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से जो सिलेबस में 40% रिडक्शन किया है, कटौती की है, तो इस वीडियो के माध्यम से मैं इलेवेंथ कॉमर्स फैकल्टी के स्टूडेंट्स को सब्जेक्ट वार बताऊंगा कि आरबीएसई ने उनके एनुअल एग्ज़ाम के लिए कौन सा सिलेबस हटा दिया है और कौन सा रखा है। ये जो सिलेबस है, रिवाइज्ड सिलेबस, संशोधित पाठ्यक्रम इलेवेंथ कॉमर्स फैकल्टी के इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों स्टूडेंट्स के लिए लागू है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इलेवेंथ कॉमर्स का सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स की। इकोनॉमिक्स जिसको अर्थशास्त्र हम कहते हैं हिंदी में, इसका एनुअल एग्ज़ाम 2021 का सिलेबस ये दे रखा है। 100 मार्क्स का पेपर होगा। यूनिट फर्स्ट में अर्थशास्त्र क्यों, इकोनॉमिक्स में स्टैटिक्स, ये बता रखा है। अब कौन सा आपकी बुक्स में से कौन सा चैप्टर हटाया है वो भी हम देखेंगे इसमें। ये देखिए, यूनिट सेकंड सेवन मार्क्स का आएगा, collection of datas, organisation of datas, unit third है एट मार्क्स का। यूनिट फिफ्थ केंद्रीय प्रवृत्ति की माप, जिसमें मीन, मीडियन, मॉड, ये सारे टॉपिक्स हैं, ये 25 मार्क्स का है। और यूनिट सिक्स है परिक्षेपण के माप, ये 5 मार्क्स का है। पार्ट बी जो है, जो आपकी बुक है, भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास, डेवलपमेंट ऑफ इंडियन इकोनॉमी, इसमें फर्स्ट यूनिट 10 मार्क्स का है, सेकंड यूनिट 10 मार्क्स का, थर्ड यूनिट भारतीय अर्थव्यवस्था की वर्तमान चुनौतियां, जिसमें ये 3 चैप्टर है, 22 मार्क्स का है, चार, चार चैप्टर, तीन चैप्टर हैं। यूनिट फोर्थ है 8 मार्क्स का। अब देखिए इसमें ये आपका सिलेबस इकोनॉमिक्स का है।
अब देखिए इलेवेंथ कॉमर्स के स्टूडेंट्स के नेक्स्ट जो पेपर है अकाउंटेंसी, जिसको अपन लेखा शास्त्र कहते हैं। इसमें एक बुक चलती है आपकी फाइनेंशियल अकाउंटेंसी पार्ट फर्स्ट, इसका ये सिलेबस दे रखा है। इसमें जो पार्ट डिलीट किया, देखिए इसमें बोर्ड की ओर से ये पीडीएफ है, deleted part of syllabus examination 2021। इसमें फाइनेंशियल अकाउंटिंग पार्ट फर्स्ट जो बुक है उसमें chapter number 2 theory base of accounting, इसमें ये topics accounting standard, international financial reporting system, goods and service tax, ये आपके सिलेबस से डिलीट कर दिया है, हटा दिया है। फिफ्थ जो चैप्टर है आपकी इसी बुक में बैंक रिकॉग्नाइजेशन स्टेटमेंट, इसमें भी ये दो टॉपिक जो दे रखे हैं ये दोनों हटा दिए हैं। सेवन्थ चैप्टर है जिसमें ये चार पांच चैप्टर आपके डिलीट कर दिए हैं, अब एग्जाम में नहीं आएंगे। आठवां चैप्टर है बिल ऑफ एक्सचेंज, इसमें भी आप ये देखिए meaning of bill of exchange, और ये बहुत सारे टॉपिक्स हैं ये हटा दिए हैं। इलेवेंथ चैप्टर में से ये टॉपिक हटाए हैं, accounts from incomplete records, meanings of incomplete records, reasons of, ये टॉपिक्स हटाए हैं। Fifty thirteen chapter computerised accounting system, इसमें से भी ये टॉपिक्स आपके डिलीट कर दिए हैं। यानी ये जो टॉपिक्स दे रखे हैं इन चैप्टर्स में से, ये आपके अकाउंटेंसी वाले पेपर में अब एनुअल एग्जाम में नहीं आएंगे, डिलीटेड पार्ट्स हैं ये। फिर एक सब्जेक्ट है आपके इसी में फाइनेंशियल अकाउंटेंसी, जिसमें फाइनेंशियल अकाउंटिंग पार्ट फर्स्ट, ये सिलेबस बचा हुआ आपके दे रखा है जो आएगा एग्जाम में। इसमें डिलीटेड पार्ट की हम बात करते हैं। ये देखिए, ये अगला आपके सब्जेक्ट आ गया है व्यावसायिक अध्ययन, बिजनेस स्टडीज जिसको कहते हैं।
इसमें जो डिलीटेड टॉपिक हैं, आपकी जो बुक है व्यवसाय अध्ययन बिजनेस स्टडीज, उसमें जो पहला यूनिट है उसका चैप्टर नंबर तीन, इसमें से निजी सार्वजनिक एवं भूमंडलीय उपक्रम डिलीट कर दिया है, हटा दिया है। फिफ्थ चैप्टर में से व्यवसाय की उभरती पद्धतियां वाला टॉपिक हटा दिया है। इलेवेंथ चैप्टर से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार वाला जो टॉपिक है वो हटा दिया गया है। ये संशोधित पाठ्यक्रम रहा है, यानी अब बचा हुआ जो सिलेबस है आपके इस बिजनेस स्टडीज बुक में से ये दे रखा है। इसका अंक भार भी दे रखा है। पहला जो पाठ है, पहला लेसन है व्यवसाय, व्यापार और वाणिज्य, 14 मार्क्स के क्वेश्चंस एग्जाम में इससे पूछे जाएंगे। दूसरे चैप्टर में से व्यावसायिक संगठन के स्वरूप 12 मार्क्स के पूछे जाएंगे। इस तरह से ये सारे टॉपिक्स और उनका अंक भार दे रखा है। डिलीटेड पार्ट ऑफ सिलेबस, ये बिजनेस स्टडीज इंग्लिश में दे रखा है, वही जो अपन ने देखा है। चैप्टर थ्री, फाइव और इलेवन तीनों में से हटाए हैं ये टॉपिक्स। ये सिलेबस आपके बच्चा है, इंग्लिश में दे रखा है। इंग्लिश के, इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए ये टॉपिक्स आप देख सकते हैं। कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आपके पेपर में वेटेज रखता है ये बता रखा है। तो दोस्तों, ये कॉमर्स के स्टूडेंट्स का सिलेबस जो रिड्यूस हुआ है उसके बारे में जानकारी दी है मैंने। धन्यवाद दोस्तों।